हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे इंडिया और कनाडा के बीच में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का मैच नंबर तैंतीस खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। कंप्लीट वीडियो देखना। अब आप लोग एक चीज़ स्टार्टिंग में समझ पाओगे कि इंडिया की जो टीम रहेगी दोस्तों वो इस मैच में फेवरेट टीम रहेगी। मतलब इस मैच में विन करने के जो चांस रहेंगे वो इंडिया की टीम के ज़्यादा बनेंगे। बट दूसरी साइड जो आपको कनाडा की टीम दिखेगी ना, आप लोग इसको बिल्कुल भी लाइटली लेके मत चलना, क्योंकि कनाडा की टीम ने रिसेंटली देखोगे भाई अच्छी परफॉर्मेंस करी और इनके बल्लेबाजों में और इनके गेंदबाजों में काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो कनाडा की टीम की साइड से कौन से प्लेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे ये मैं आपको स्पेशली इस वीडियो में बताऊंगा, बिकॉज इंडियन टीम के प्लेयर्स के बारे में तो नॉर्मली आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, लेकिन कनाडा की टीम के जो प्लेयर रहेंगे ना, अगर वो आपकी टीम में बिल्कुल सही आ गए ना, तो आप लोग एक चीज़ मान के चलो भाई इस मैच में आप लोग एक तरफा विन करके जा सकते हो। देखो कुछ एक प्लेयर ऐसा जिनका लास्ट मैच से पहले सिलेक्शन काफ़ी कम था, लेकिन इस मैच में थोड़ा सा सिलेक्शन इंक्रीज हुआ। जैसा कि नाम आएगा भाई सूर्य कुमार यादव का, इस मैच में सिलेक्शन देखोगे फिफ्टी फाइव परसेंट है, लेकिन लास्ट मैच से पहले अगर मैं सिलेक्शन की बात करूंगा केवल सत्ताईस परसेंट था और उस मैच में अड़सठ पॉइंट इन्होंने करके दिए, काफ़ी अच्छी पारी खेली। और आज के मैच में सिलेक्शन सूर्य कुमार का हो चुका भाई फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास। जब तक मैच स्टार्ट होगा शायद ये सिलेक्शन आपको थोड़ा सा और इंक्रीज होता हुआ दिख सकता है। विराट जैसे प्लेयर की बात करूँ, इनिशियल मैचेस में जहाँ इनका सिलेक्शन अस्सी नब्बे परसेंट था, अब देखो डिक्रीज होकर जा चुका भाई सिक्सटी सेवन परसेंट। लेकिन आज के मैच में विराट जैसे प्लेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेंगे और इन प्लेयर को छोड़ने की गलती मत करना। विराट का सिलेक्शन दिखा दूं, लास्ट के मैचेस में देखोगे यहाँ पे 83 परसेंट था भाई, 86 परसेंट था, मतलब 80 प्लस ही आपको इनका सिलेक्शन देखने को मिला था। लेकिन दो तीन मैच लगातार ये फ्लॉप गए, उस वजह से सिलेक्शन डिक्रीज हो चुका है। बट यही प्लेयर आज के मैच में आपको एक तरफा विन करवा के लेके जाएंगे। तो कौन से प्लेयर्स को रखोगे, किसको ड्रॉप करना भाई टीम से, कैप्टन से किसको करोगे अपनी टीम में, वाइस कैप्टन से किसको करोगे, सारी चीज़ें डिटेल में समझाऊंगा। तो कंप्लीट वीडियो देखना, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी। इंडियन टीम दोस्तों ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है सुपर एट के लिए, मैं आपको पहले के लिए कर दूँ। कनाडा की जो टीम है ये ऑलरेडी बाहर हो चुकी है, ठीक है। तो डिटेल में हम लोग सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं, कंप्लीट वीडियो देखना। सबसे पहले चैनल पर नहीं होती और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel का लिंक नीचे comment सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में पिन comment है, वहां पर मिल जाएगा, क्लिक करके जरूर आप लोग ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस होने के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगे, फाइनल जो भी टीम रहेगी लास्ट में टॉस होने के बाद आपको Telegram Channel पर मैं जरूर अपडेट करूंगा। सो comment सेक्शन में लिंक है दोस्तों, सिंपली जी और सबसे पहले आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहाँ से बात करते हैं दोस्तों वेन्यू के बारे में। सबसे पहले वेन्यू की बात करेंगे तो Central Broward Park Lauderhill Florida के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। यहाँ का जो विकेट है नॉर्मली बल्लेबाजों को ज़्यादा हेल्प करता है, बट एक चीज़ मैं आपको इंटरेस्टिंग बता दूं, इस वेन्यू पे पिछले जो दो मुकाबले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के खेले जाने वाले थे ना भाई, दोनों मैचेस कैंसिल हुए बारिश की वजह से। इस मैच में भी देख पाओगे अगेन यहाँ पे बारिश के चांसेस बनेंगे। और लास्ट मैच जो इस वेन्यू पे यूएसए वर्सेज आयरलैंड के बीच में होने वाला था भाई, वो भी बारिश की वजह से कैंसिल हुआ था कल के दिन का। हो सकता है इस मैच में भी आपको एक बार फिर से बारिश देखने को मिल जाए। सो जब तक टॉस ना हो दोस्तों आपको कोई कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं करना भाई साहब, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। बाकी नॉर्मली बात करें, एक बैटिंग सरफेस आपको देखने को मिलेगा, बैटिंग सरफेस रहेगा तो इंडियन टीम से आप लोग इस मैच में कहीं ना कहीं अच्छे स्कोर की एक्सपेक्टेशंस कर सकते हो, क्योंकि इससे पहले इंडिया की जो टीम है न्यूयॉर्क के वेन्यू पे खेल रही थी भाई, वहाँ पे विकेट उतना बढ़िया नहीं था बल्लेबाजों के लिए, क्योंकि वहाँ पे टोटल जो चीज़ें थी वो गेंदबाजों के फेवर में जा रही थी। वहाँ का जो एवरेज स्कोर था वो लगभग एक सौ बीस, एक पंद्रह के आसपास था, लेकिन वेन्यू चेंज हो चुका है भाई। इंडियन टीम के प्लेयर से इस मैच में आपको डेफिनेटली एक अच्छी परफॉर्मेंस देखने को जरूर मिलेगी। और अगर इंडिया इस मैच में पहले बल्लेबाजी करेगी, हो सकता है 160 प्लस का आपको स्कोर जरूर से देखने को मिल जाए, उस लेवल का ये विकेट जरूर से दिखने वाला है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो तेज गेंदबाजों को यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा हेल्प आपको देखने को मिल सकती है, लेकिन भाई मैं आपको ये बोलूँगा कि तेज गेंदबाजों के साथ साथ स्पिन भी जो रहेगी ना वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करके जा सकती है। बाकी स्पिन के मुकाबले दोनों टीम्स में जो फास्ट बॉलिंग है वो ज़्यादा बेहतर दिखेगी, ठीक है। फिर से बता दूं, रेनी कंडीशन से बारिश आ सकती है भाई। पहली इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ चौहत्तर, सेकंड का एक सौ पैंतालीस, और ये मैं आपको बता चुका हूँ अच्छा बैटिंग सरफेस रहेगा। इस वेन्यू पे आप लोग अच्छे स्कोर की उम्मीद करके जरूर चलोगे। वेन्यू विंस की बात करें, बैटिंग फर्स्ट यहाँ पे देखोगे साठ परसेंट मैचेस को वोन करती है, जबकि जो बैटिंग सेकंड वाली टीम है वो केवल चालीस परसेंट मैचेस वोन करती है। लेकिन इंडिया की जो टीम है दोस्तों वो इस मैच में कनाडा के कंपैरिजन में ज़्यादा फेवरेट रहेगी, चाहे वो पहले बल्लेबाजी करे या फिर सेकंड बल्लेबाजी करे। यहाँ से आप लोग देखो दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन देख पाओगे। इंडिया की टीम का तो नॉर्मली आपको पता होगा भाई। अगर बात करें कनाडा की तो जॉनसन के साथ में धालीवाल ओपन करेंगे, प्रागत सिंह रहेंगे भाई, निकलस किर्टोन है, श्रेयस मोवा, आर सिंह रहेंगे, साद बिन जफर है, कलीम सना, डी हेलिंगर, जुनैद सिद्दीकी और यहाँ पे है गोर्डन, ठीक है। तो ये टीम दिखेगी आपको कनाडा की। इंडिया की टीम के बारे में तो नॉर्मली आपको पता होगा, इनके बारे में हम लोग ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, ठीक है। तो पिच से रिलेटेड आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी, एक सौ साठ एवरेज स्कोर मान के चलना जब इंडिया पहले बल्लेबाजी करेगी, और जब कनाडा पहले बल्लेबाजी करेगी एक सौ तीस से एक सौ चालीस का स्कोर आप लोग मान के अपना टीम सिलेक्शन करके चलिएगा, ठीक है। बस यही चीज़ आपको इस मैच में ध्यान रखनी है जब टीम सिलेक्शन करोगे। बाकी प्लेयर कौन से इंपॉर्टेंट है वो अभी बताऊंगा जब हम लोग टीम सिलेक्शन करेंगे। तो सीधा चलते हैं दोस्तों अब यहाँ से अपने टीम सिलेक्शन के ऊपर। सबसे पहले आएंगे यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन। पहली ऑप्शन पंत, जो कि आपके लिए बिल्कुल सेफ है, वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे और अब तक देखोगे पंत की जो फॉर्म रही है ना वो काफ़ी बढ़िया रही है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, जरूर अपनी टीम में बैक करके चलोगे, चाहे इंडिया पहले बल्लेबाजी करे चाहे इंडिया करे भाई सेकंड बल्लेबाजी, ठीक है। और रिसेंट जो फॉर्म है पंत की वो काफ़ी अच्छी देखने को मिली। लास्ट मैच अगेंस्ट यूएसए अट्ठारह करे थे, पाकिस्तान के अगेंस्ट बयालीस करे थे, आयरलैंड के अगेंस्ट छब्बीस गेंद में छत्तीस करे, मतलब तीनों मैच में अच्छी परफॉर्मेंस आप लोग कह सकते हो। उसके बाद में श्रेयस मोवा, देखो ये विकेट कीपिंग सेक्शन के प्लेयर है, थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करने उतरेंगे थर्ड से फोर्थ डाउन पे, और श्रेयस मोवा की जो परफॉर्मेंस रही है कनाडा के लिए वो काफ़ी अच्छी देखने को मिली है, क्योंकि देखो सभी प्लेयर ने परफॉर्मेंस नहीं करी, लेकिन कनाडा के दो से तीन जो बैटिंग सेक्शन के प्लेयर है ना सिर्फ उन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस करी है, जिसमें एक नाम आएगा श्रेयस मोवा का। इनकी बात करूँ पाकिस्तान के अगेंस्ट कुछ खास नहीं था, केवल दो ही रन कर पाए थे। आयरलैंड के अगेंस्ट सैंतीस रन की पारी थी, यूएसए के अगेंस्ट देखोगे सोलह में बत्तीस करे थे, मतलब तीन मैच में से दो में तो तीस प्लस की इन्होंने पारियां खेली। बाकी इस मैच में इंडियन टीम का जो पेस अटैक है या फिर जो स्पिन गेंदबाजी है वो काफ़ी बढ़िया दिखेगी। हो सकता है इस मैच में इनके परफॉर्मेंस करने के चांसेस उतने ना बने, तो मैं मान के चलूंगा श्रेयस मोवा आज के मैच में फ्लॉप जा सकते हैं। मैं यहाँ से सिर्फ अपनी टीम में बैक करूंगा ऋषभ पंत को। उसके बाद में आएंगे दोस्तों एक बार बैटिंग सेक्शन के अंदर सूर्य कुमार यादव। देखो फर्स्ट अगर बल्लेबाजी इंडियन टीम कर रही है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाएगा, स्टार मार लेना। और पहले अगर बल्लेबाजी करेगी इंडिया की टीम इस मैच में, आप लोग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। क्यों कर सकते हो? क्योंकि भाई यहाँ का फ्लोरिडा का जो विकेट है ना वो एक तो बल्लेबाजों को थोड़ा सा फेवर करेगा, ठीक है। और सूर्य कुमार यादव से आप लोग अच्छी पारी की उम्मीद कर सकते हो। लास्ट मैच में सूर्य ने ऑलरेडी काफ़ी अच्छी पारी खेली इंडियन टीम के लिए, और देखो काफ़ी टाइम के बाद, काफ़ी अरसे के बाद वो पारी आई थी सूर्य के बल्ले से, क्योंकि ipl भी इतना खास इनका नहीं गया था अगर इस सीजन की बात करूंगा, क्योंकि एक मैच में चले एक में फ्लॉप, उस प्रकार की परफॉर्मेंस थी। लेकिन लास्ट मैच देखोगे यहाँ पे यूएसए के अगेंस्ट भाई पचास रन की काफ़ी अच्छी पारी, 49 गेंद में, और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली पारी थी, क्योंकि लास्ट मैच इंडिया के विकेट भी काफ़ी जल्दी गिरे। अगर वो पारी नहीं आती ना सूर्या के बल्ले से, हो सकता है इंडिया मैच को हार के भी जा सकती थी, लेकिन वो रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली पारी थी, उससे कहीं ज़्यादा ये तेज़ आपको इस मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं। विराट के साथ में मैं जाऊँगा नो डाउट भैया, भले ही सिक्सटी सेवन की जगह ये परसेंट केवल सात परसेंट क्यों ना बच जाए, विराट मेरी टीम में जरूर आएंगे इस मैच में। हो सकता है मेरी टीम में आपको ये कैप्टनसी पे भी देखने को मिल जाए। और आज के मैच में मैं आपको ये बोलूँगा कैप्टनसी के लिए बढ़िया डिफरेंशियल चॉइस है विराट, क्योंकि तीन मैच से लगातार फॉर्म उतनी बढ़िया है नहीं, बहुत ही खराब फॉर्म से गुजरे भाई, दस प्लस के यानी कि ढाई के आंकड़े में भी अब तक इनके बल्ले से रन नहीं निकले, लेकिन आज के मैच में वही काम करके जाएगी चीज़ आपके लिए। देखो नॉर्मली तो बंदे टीम में रखेंगे, मतलब दस में से आप लोग ये मान के चलो छः से सात बंदे तो इनको टीम में जरूर पिक करेंगे, लेकिन कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करेंगे भाई साहब इंडियन बॉलर्स को, लेकिन बल्लेबाजी पर ज़्यादा किसी का फोकस नहीं जाएगा। सो आज के मैच में विराट कैप्टनसी का एक अच्छा विकल्प होने वाले। हो सकता है इस मैच में ये वन डाउन दिखे आपको, क्योंकि अगर टीम जाएगी, मान लीजिए शिवम दुबे की जगह टीम अगर यशस्वी जायसवाल को इस मैच में मौका देती है तो फिर जायसवाल ओपन करेंगे रोहित के साथ, फिर विराट वन डाउन पे बल्लेबाजी में आएंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ से रोहित आपके लिए बिल्कुल सेफ है, कोई दिक्कत नहीं भाई, आपको टीम में रखना है। एक एवरेज फॉर्म की मैं बात करूंगा, क्योंकि उतनी बढ़िया तो इनकी भी फॉर्म हमें देखने को नहीं मिली। तीस पैंतीस रन की पारी है, बाकी कुछ खास नहीं है, बट फिर भी बैक किया जाएगा क्योंकि सामने कनाडा की टीम है जो कि उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है। उसके बाद में देखो किर्टोन की बात करूँ या फिर यहाँ से मैं बात करूँ भाई ए जॉनसन और धालीवाल की, ये जो तीन प्लेयर है ना, ये देखो बैटिंग सेक्शन के तीनों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। और अब तक कनाडा की टीम की बात करें, इन्हीं प्लेयर ने देखो कनाडा के लिए अच्छी परफॉर्मेंस करी है। किर्टोन की बात करें, मिडल में आएंगे सेकंड डाउन के आसपास और काफ़ी अच्छी पारी खेली, तो मैं इनके साथ में इस मैच में जरूर बैक करूंगा। चले ना चले एक अलग चीज़ है, बट कनाडा उतनी खराब टीम नहीं है भाई, थोड़े बहुत रन तो सौ, एक सौ बीस, एक सौ तीस के आसपास तो रन जरूर कर सकती है, उस लेवल की तो बल्लेबाजी दिखेगी कि अच्छे बैटिंग सरफेस के ऊपर, ठीक है। और किर्टोन ने देखो अब तक अच्छी फॉर्म दिखाई है नो डाउट। आप लोग इनके अगर रिसेंट फॉर्म भी उठा के देखोगे तो वहाँ पर आपको साफ साफ दिखेगा किर्टोन ने अच्छी पारी खेली। अगेंस्ट आयरलैंड फोर्टी नाइन रन की पारी थी, अगेंस्ट यूएसए भाई यहाँ पे देखो इक्यावन रन की पारी थी, मतलब पिछले तीन में तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो में हाफ सेंचुरी आ चुकी है। एक मैच में केवल 49, आप लोग मान लो भाई हाफ सेंचुरी लगा लो उसको, मतलब दो मैच में ऑलरेडी हाफ सेंचुरी है पिछले तीन मैचेस में लगा चुके हैं। उससे पहले नेपाल के अगेंस्ट देखोगे तो वार्म अप मैच में भी उनतालीस में बावन रन की पारी थी, तो काफ़ी अच्छी फॉर्म से ये निकल रहे हैं। नीचे आएंगे ए जॉनसन के बारे में एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ये totally hit and miss type player है, ठीक है, चल भी सकता है, फ्लॉप भी जा सकता है। सामने इंडियन टीम का पेस अटैक काफ़ी बढ़िया, अर्शदीप के पास में स्विंग आपको काफ़ी दिख, अच्छी दिखेगी, ठीक है। अगर बुमराह के साथ में टीम स्टार्ट करती है तो भाई वो तो विकेट टेकिंग गेंदबाज है ही, सिराज के पास में भी स्विंग बढ़िया, तो यहाँ पे जॉनसन के लिए थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। लेकिन एरन जॉनसन ने लास्ट मैच में देखोगे काफ़ी अच्छी पारी खेली थी, ठीक है, चवालीस गेंद में फिफ्टी टू रन की पारी थी अगेंस्ट पाकिस्तान। और देखो पाकिस्तान का भी बॉलिंग अटैक उतना खराब नहीं था, जहाँ पे शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ, नसीम शाह, मोहम्मद आमिर जैसी क्वालिटी फास्ट गेंदबाजी थी।
वहाँ पे भी जॉनसन ने काफ़ी अच्छी पारी खेली। बट मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा दोस्तों, ये total hit and miss type player है भाई, ये लंबी हिटिंग के लिए जाने जाने वाला प्लेयर है। आप लोग लेना चाहो ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अगर इस मैच में डिफरेंशियल किसी को रखो तो एन धालीवाल को ट्राई कर लो, क्योंकि दस परसेंट सिलेक्शन में एक अच्छा प्लेयर आपको मिल जाएगा और ये थोड़ा सा ना रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला प्लेयर है। हो सकता है विकेट संभाल के बल्लेबाजी कर जाए। यूएसए के अगेंस्ट इकसठ रन की पारी थी, उसके बाद आयरलैंड के अगेंस्ट केवल छः, पाकिस्तान के अगेंस्ट केवल चार, दो मैच से फॉर्म उतनी बढ़िया नहीं दिखी। इस मैच में ट्रंप कार्ड में ट्राई कर सकते हो, स्टार लगा लीजिएगा, ठीक है। आर सिंह को छोड़ दो, फिलहाल मैं उतना प्रेफर नहीं करूंगा। यहाँ से एक चीज़ बता दूं आपको मैं क्लियर, देखो अगर जायसवाल खेलते ना तो फिर डायरेक्ट आप लोग अपनी टीम में रख लेना, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगे, हार्दिक पांड्या इंपॉर्टेंट, अक्षर पटेल के साथ में जाऊंगा क्योंकि जडेजा की गेंदबाजी से उम्मीदें हैं नहीं। लास्ट में जडेजा ने गेंदबाजी करवाई भी नहीं, वो चीज़ मुझे समझ नहीं आई भाई, क्यों नहीं करवाई यार, ठीक है। पूरे चार ओवर करने वाला गेंदबाज, आप लोग गेंदबाजी बेस पे इस बंदे को लेके आए हो भाई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर, और गेंदबाजी अब तक इसने करी भी नहीं है, तो वो चीज़ थोड़ी सी दिक्कत दे रही है। अक्षर पटेल डेफिनेटली चार ओवर डाल सकते हैं, अगर जडेजा डालेंगे तो फिर अक्षर के ओवर कट हो जाएंगे, ये ध्यान में रखना, ठीक है। अक्षर बैटिंग गेंदबाजी दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। डी हेलगर ने गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया और लाजवाब करी है इस सीजन कनाडा की टीम के लिए। ऑलमोस्ट इन्होंने हर मैच में लगातार टीम के लिए विकेट निकाल के दिए। बल्लेबाजी आएगी वहां पे अच्छा बैकअप दे सकते हैं। अगेंस्ट पाकिस्तान दो विकेट, अगेंस्ट आयरलैंड देखोगे वहां पे भी दो विकेट, यूएसए के अगेंस्ट एक विकेट, मतलब पिछले तीन मैच में टोटल पांच विकेट ये बंदा निकाल चुका है। फर्स्ट गेंदबाजी तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा। अगर सेकंड गेंदबाजी करती है कनाडा फिर चाहो ड्रॉप करके रिस्क थोड़ा बहुत उठा सकते हो, ठीक है, लेकिन फर्स्ट गेंदबाजी ड्रॉप मत करना। उसके बाद में नीचे आएंगे शिवम दुबे की, देखो लास्ट मैच की पारी काफ़ी अच्छी थी, लेकिन वो पारी आई थी भाई जब इंडिया के अर्ली विकेट गिरे थे विराट और रोहित के, ठीक है। उसके बाद में पंत का विकेट काफ़ी जल्दी गया था, तो दुबे को वहाँ पे बल्लेबाजी का प्रॉपर मौका मिला, लेकिन ये विकेट चेंज होकर थोड़ा बल्लेबाजी को ज़्यादा हेल्प करेगा। और अगर इनिशियल ओवर में विकेट नहीं गिरते तो भाई दुबे के लिए बल्लेबाजी में शायद परफॉर्मेंस करने के उतने चांसेस ना बने, या फिर सिर्फ इनको एक हार्ड हिटर का रोल प्ले करना पड़े बल्लेबाजी के अंदर, तो शायद उसमें इनका विकेट भी जा सकता है, ठीक है। बट लास्ट मैच इकतीस रन की पारी थी क्योंकि प्रॉपर बल्लेबाजी का मौका मिला था, इस मैच में शायद वो चीज़ ना रहे, तो फिलहाल मैं दुबे को नहीं रखूँगा। प्रागत सिंह को यहाँ से आप लोग छोड़ सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में बुमराह, अर्शदीप, सिराज तीनों इंपॉर्टेंट है, ये तो नहीं छोड़ सकते आप लोग। उसके बाद में नीचे आओगे, गॉर्डन एक बढ़िया विकल्प है, फर्स्ट गेंदबाजी तो जरूर रखोगे। उसके बाद में अगर टीम देखो इस मैच में कुलदीप के साथ में जाती है जडेजा की जगह, तो भाई आप लोग सीधा सीधा फिर कुलदीप को बैक करोगे, ठीक है। जुनैद सिद्ध की डिफरेंशियल चॉइस है फर्स्ट गेंदबाजी के लिए, नीचे कुछ खास ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे, तो यहाँ से गॉर्डन के साथ में जाएंगे। तो मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम है दोस्तों वो तो फिलहाल क्रिएट हो चुकी है। अब जो मैं आपको यहाँ से एक बार दिखा देता हूँ, आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। चेंजेस कहाँ करोगे फिर से बता दूँ, आप लोग देखो बैटिंग सेक्शन से एन धालीवाल जो कि ट्राई कर सकते हो, एक अच्छा विकल्प है। ए जॉनसन को ट्राई कर सकते हो जो कि एक हार्ड हिटर का रोल प्ले करके जाएंगे। यहाँ से मैं टीम में देखो सूर्या को बैक करूंगा डायरेक्ट। कब करूंगा? जब इंडिया की टीम मेनली पहले बल्लेबाजी करने उतरेगी, सूर्या मेरी टीम में डेफिनेटली आएंगे, ये मैं आपको पहले क्लियर कर रहा हूँ भाई, क्योंकि अभी कंफर्म नहीं है कि कौन सी टीम पहले बल्लेबाजी गेंदबाजी करेगी, ठीक है।
पहले बल्लेबाजी करेंगे, सूर्या मेरी टीम में आ जाएंगे, जायसवाल इस मैच में खेलेंगे तो जायसवाल को मैं डायरेक्ट बैक करूंगा और उस केस में फिर मुझे किसको ड्रॉप करना पड़ेगा, या तो इन दोनों में से मैं किसी एक को ड्रॉप करूंगा या फिर भाई इंडियन टीम का कोई एक गेंदबाज मैं ड्रॉप करके जायसवाल या फिर सूर्या के साथ में जाऊँगा। ये आपको पहले क्लियर कर दूँ। इस टीम को एक डेमो टीम मान के चलना। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात आएगी, विराट बेस्ट ऑप्शन, रोहित आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। यहाँ से बुमराह रहेंगे, अर्शदीप रहेंगे। अर्शदीप क्यों रहेंगे? क्योंकि इनिशियल ओवर में विकेट निकाल के दे सकता है, ठीक है, इसलिए अर्शदीप इंपॉर्टेंट है गेंदबाजी के अंदर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। और बाकी अगर इंडिया पहले बल्लेबाजी करे तो सूर्या के साथ में यूनिक आप लोग as a trump card captaincy vice captaincy में जा सकते हो। ये आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है। फाइनल मेरी टीम में जो भी कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन रहेगा वो आपको टेलीग्राम पे जब फाइनल टीम पोस्ट करूंगा वहाँ पे मिल जाएगी भाई। comment सेक्शन में लिंक है टेलीग्राम का, आप लोग जाके ज्वाइन जरूर से कर लेना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन करना, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।